दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों को डेवलप करने को लेके कई सारे कंपनियों के साथ बातचीत कर रहा है और इन कंपनियों में अमेरिका के जनरल इलेक्ट्रिक कंपनी भी शामिल है, जो ऑलरेडी तेजस एयरक्राफ्टों को लेके F four zero four और F four one four इंजनों का सप्लाई कर रहा है और साथ ही साथ F four one four इंजनों को मेक इन India में टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ बनाने का भी दावा कर रहा है। हालांकि इन इंजनों के ही एनहांस परफॉर्मेंस इंजनों के सहारे एक सौ दस किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों को भी डेवलप करने का ऑफर अमेरिका के द्वारा रखा गया। पर दोस्तों, भारत अगर यहाँ पे अमेरिका के साथ आगे बढ़ता है तो उससे पहले एक चीज ध्यान में रखना पड़ेगा कि अमेरिका एक ऐसा देश है जो अपने स्वार्थ निकलने के बाद भारत का भी हाथ छोड़ सकता है। मतलब फिलहाल अमेरिका के स्वार्थ के कारण अमेरिका भारत के सभी तरीके के शर्तों को जहाँ पे मान रहा है, तो वहीं पे ये स्वार्थ मतलब इंडो पैसिफिक के जो अमेरिका के ग्रैंड रणनीति है वो समाप्त होने के बाद भारत को अपने ही हालत पे छोड़ के अमेरिका भाग सकता है। और दोस्तों, अगर उस दरमियान भारत और अमेरिका मिलके एक सौ दस किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों को बना रहा हो और अमेरिका के स्वार्थ खत्म होने के बाद भारत की तरफ से किए गए कुछ काम के कारण अमेरिका अगर भारत के ऊपर प्रतिबंध लगाता है तो भारत बुरी तरीके से फंस जाएगा। ऐसे में दोस्तों, अगर भारत अमेरिका के साथ जेट इंजनों के डेवलपमेंट में आगे बढ़ता है तो यहाँ पे प्रोजेक्ट से पहले कई सारे चीजों को भारत को ध्यान में रखना पड़ेगा। दोस्तों, अमेरिका के दोगलेपन के इतिहास को अगर देखा जाए तो आज से करीब करीब पच्चीस साल पहले मतलब ग्यारह मई नाइनटीन नाइन्टी एट में जब भारत के द्वारा पोखरण में परमाणु विस्फोट को किया गया था तो उसके बाद अमेरिका के द्वारा भारत के ऊपर एक आर्थिक प्रतिबंध लगाया गया था। हालांकि दोस्तों, Bharat nuclear non proliferation treaty के सिग्नेटरी नहीं है और ऐसे में अमेरिका के आर्थिक प्रतिबंध के कारण कई सारे यूरोप के देशों के द्वारा भी भारत के साथ कई सारे डीलों को रद्द कर दिया गया। और दोस्तों, यही सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से हमारे जो तेजस एयरक्राफ्ट का प्रोजेक्ट है ये उतना डिले हुआ। तेजस एयरक्राफ्टों का कई सारे सप्लायर्स असल में अमेरिकन और यूरोपियन कंपनी था और अमेरिका के आर्थिक प्रतिबंध के कारण ये कंपनी भी सप्लाईज को एक तरीके से रोक दिया। और ऐसे में दोस्तों, अगर आने वाले समय में भी भारत के कुछ कामों के कारण अमेरिका के द्वारा ऐसे प्रतिबंध लगाया जाता है तो आप समझ सकते होंगे कि अमेरिका के साथ जिन प्रोजेक्टों को आगे बढ़ाया जाएगा वो प्रोजेक्ट किस तरीके से प्रभावित हो सकता है। दोस्तों, तेजस एयरक्राफ्टों को डेवलप करने के लिए भारत के द्वारा अमेरिका से करीब करीब आठ F four zero four F two J three इंजनों को परचेज किया गया था। और दोस्तों, इन्हीं इंजनों के सहारे साल दो हज़ार एक तक भारत के द्वारा टी डी वन मतलब तेजस एयरक्राफ्टों के पहले टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन को तैयार किया गया था, जो कि एक तरीके से दर्शाता है कि इन आठ इंजनों के स्पेयर पार्ट्स को ही लगातार इस्तेमाल करके एक एयरक्राफ्ट को तैयार किया गया था ताकि भारत को फर्दर डिले सहन ना करना पड़े। हालांकि इससे एक साल तक एयरक्राफ्टों को आसानी से फ्लाई किया जा सका, पर उसके बाद फिर मुश्किलों का सामना करना पड़ा। हालांकि साल दो हज़ार एक के दिसंबर महीने तक अमेरिका के द्वारा भारत के ऊपर से प्रतिबंध को हटा लिया गया, जिसके बाद तेजस एयरक्राफ्टों के जो प्रोजेक्ट है उसमें फिर तेज रफ्तारी पकड़ा। दोस्तों, इसके करीबन तीन साल के बाद मतलब साल दो हज़ार चार में भारत के द्वारा और सत्रह F four zero four G E I N twenty इंजनों का ऑर्डर दिया गया, जो कि लिमिटेड सीरीज ऑपरेशनल प्रोडक्शन एयरक्राफ्टों के लिए था और नेवल प्रोटोटाइपों के लिए था। और इसके करीब करीब और तीन साल के बाद मतलब साल दो हज़ार सात में भारत के द्वारा चौबीस और F four zero four G E I N twenty इंजनों का ऑर्डर दिया गया। साल 2021 में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से 99 F four zero four G I N twenty इंजनों का ऑर्डर दिया गया, जो basically Tejas mark one A एयरक्राफ्टों के लिए है। मतलब अब तक भारत की तरफ से करीबन 159 एफ फोर जीरो फोर इंजनों का ऑर्डर दिया गया है, जिनमें करीबन 60 इंजनों का डिलीवरी भारत को अमेरिका के द्वारा किया जा चुका है। पर दोस्तों आपको जान के हैरानी होगा कि इतने ह्यूज अमाउंट के ऑर्डर के बावजूद अमेरिका के द्वारा ना ही इन इंजनों को किसी भी तरीके से लोकलाइज किया गया और ना ही इसके लोकल मेंटेनेंस, रिपेयर और ओवरऑल फैसिलिटी को बनाया गया, जो कि दर्शाता है कि अमेरिका केवल मात्र पैसे से मतलब रखता है और किसी देश को मदद करने के लिए अमेरिका का कोई भी इरादा नहीं रहता है। मतलब दोस्तों फिलहाल भारत के पास जो तेजस मार्क वन एयरक्राफ्ट है और आने वाले समय में जो तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट है, उन सभी में अमेरिका के जो इंजनों का इस्तेमाल हो रहा है उनके रिपेयर और ओवरऑलिंग के लिए भी भारत को एक तरीके से अमेरिका के ऊपर ही डिपेंड करना पड़ेगा। इवन इसके अलावा बताया ये भी जा रहा है कि तेजस मार्क टू और एएमसीए के इनिशियल बैच के साथ साथ twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों में भी एफ फोर वन फोर मतलब अमेरिकी इंजनों का इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि एक तरीके से डिपेंडेंसी को और बढ़ाएगा। और इसके ऊपर अगर भारत अमेरिका के साथ मिलकर 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों का डेवलपमेंट करता है और उसमें भी अमेरिका के कुछ ऐसे हिडन शर्त रहता है जो कि Sanction से प्रभावित हो, तो ये भारत के लिए और खतरनाक होगा। मतलब एक तरीके से तो अमेरिका के ऊपर डिपेंडेंट, ऊपर से अमेरिका के रहमो करम में ही रहना पड़ेगा। और अगर अमेरिका के तरफ से स्पेयर पार्ट्स या अन्य चीजों के सप्लाई को बंद कर दिया जाता है तो ये सभी एयरक्राफ्ट ग्राउंडेड हो सकता है। भविष्य में इंडियन एयरफोर्स के ज्यादातर एयरक्राफ्ट इंडिजीनियस होगा और ज्यादातर इंडिजीनियस एयरक्राफ्टों में अगर अमेरिकी इंजनों का इस्तेमाल होता है तो संपूर्ण एयरफोर्स ही अमेरिका के रहमो करम पे रहेगा। पर दोस्तों अगर भविष्य में अमेरिका की तरफ से कोई Sanction लगाया जाता है और इससे भारत को कोई असर ना पड़े तो इसके लिए भारत को अभी से ही कुछ चीजों को इंश्योर करना आवश्यक होगा, जिनमें सबसे पहला है लीगल कंसिडरेशन, मतलब कानूनी विचार। आप सब लोगों को पता ही होगा कि अमेरिका के अंदर एक एक्सपोर्ट कंट्रोल रेगुलेशन है और इसके साथ साथ एक लाइसेंस रिक्वायरमेंट भी होता है। भारत को किसी भी तरीके के ऐसे डील से पहले इस चीज को इंश्योर करना पड़ेगा कि ऐसे डील के अंतर्गत जो पार्टनर्स डेवलपमेंट, मैन्युफैक्चरिंग या एक्सपोर्ट में शामिल होगा, मतलब जेट इंजन टेक्नोलॉजी को लेके जो कंपनी जुड़ा हुआ होगा वो एक्सपोर्ट कंट्रोल लॉ और रेगुलेशन से बाहर होगा। मतलब अगर अमेरिका के द्वारा कोई प्रतिबंध लगाया भी जाता है, मतलब कोई पॉलिटिकल प्रतिबंध लगता है, तो ये कंपनी उस तरीके से प्रतिबंध से अछूत रहे। इसके अलावा दूसरा जो महत्वपूर्ण चीज है वो है एक डोमेस्टिक कैपेबिलिटी का डेवलपमेंट करना। दोस्तों भारत में अगर डोमेस्टिकली एक सप्लाई चेन को क्रिएट किया जाता है जो क्रिटिकल कंपोनेंट या फिर कहे तो jet engine related critical technology को बना सकता हो, तो ये जेट इंजन को लेके फॉरेन सप्लायरों के ऊपर जो डिपेंडेंसी है उसे कम कर सकेगा। और अगर किसी भी तरीके से Sanction लगता भी है तब भी ये Sanction भारत को बुरी तरीके से असर में नहीं लाएगा। दोस्तों तीसरा है डाइवर्सिफाइंग सप्लाई, मतलब एक से अधिक सप्लायरों के साथ कॉन्टैक्ट में रहना। दोस्तों आप सब लोगों को पता ही होगा कि अगर सप्लाई चेन डिस्टर्ब हो जाता है तब भी बुरी तरीके से असर पड़ सकता है। पर भारत को अभी से ही ये इंश्योर करना पड़ेगा कि ऐसे सप्लाई चेन के डिस्टर्ब होने से पहले ही किसी ऑल्टरनेटिव सप्लाई चेन के साथ ऐसा कोई समझौता हो जाए जिससे कि ऑल्टरनेटिव तरीके से सभी चीजों के सप्लाई हासिल किया जा सके। मतलब दुनिया में और किसी जगह में अगर ऐसे इंजनों के पार्ट्स बनता है तो उन इंजनों के सप्लायर्स के साथ भी रिलेशनशिप को मजबूत रखना पड़ेगा ताकि ऑल्टरनेटिवली सभी चीज मिल सके। दोस्तों नेक्स्ट है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। आप सब लोगों को पता ही होगा कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट एक ऐसे राइट होता है जिसके अंतर्गत ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के किसी भी इक्विपमेंट को बिना अनुमति के मॉडिफाई या बिना अनुमति के अपग्रेड भी किया जा सकता है और साथ ही साथ इसका एक्सपोर्ट भी किया जा सकता है। अब दोस्तों भारत को अगर अपने स्वदेशी एयरक्राफ्टों के एक्सपोर्ट को बढ़ाना है तो उसमें इस्तेमाल होने वाले ऐसे विदेशी कंपनियों के साथ बनाए जाने वाले इंजन के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट अपने हक में रखना पड़ेगा, नहीं तो अमेरिका के प्रतिबंधों के कारण हथियारों के एक्सपोर्ट संपूर्ण रूप से रुक सकता है। मतलब सप्लाई चेन और अन्य व्यवस्थाओं के साथ जहाँ पे भारत अपने आवश्यकताओं को तो पूरा कर पाएगा लेकिन एक्सपोर्ट में अमेरिका बाधा डाल सकता है। इसलिए इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को सबसे पहले इंश्योर करना पड़ेगा और डील के ऊपर हस्ताक्षर करने से पहले अमेरिका को इस चीज पे मनवाना पड़ेगा। दोस्तों नेक्स्ट है टेक्नोलॉजी ट्रांसफर। दोस्तों किसी भी चीज को खरीदने से पहले भारत के द्वारा अब टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के ऊपर सबसे अधिक महत्व दिया जा रहा है और दोस्तों ये देना भी चाहिए, क्योंकि बिना टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के भारत अगर मल्टी बिलियन डॉलर के डील को करता है तो ये केवल मात्र नुकसान ही होगा और इसका एक तरफा फायदा दूसरे देश को ही मिलेगा। दोस्तों टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ भारत टेक्नोलॉजी नो how को जान सकेगा, जिससे कि अपने खुद के प्रोडक्टों को भारत बना सकेगा। मतलब किसी भी तरीके के जेट इंजन खरीदने से पहले टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और वो भी सौ प्रतिशत टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को इंश्योर करना अभी से ही आवश्यक है। इसके अलावा दोस्तों आप लोग स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के बारे में तो सुने ही होंगे। दोस्तों ये एक महत्वपूर्ण क्लॉज है और भारत को किसी भी तरीके के प्रोजेक्ट के को डेवलपमेंट में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप नियमों के तहत ही आगे बढ़ना चाहिए। स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मतलब भारत के किसी एक कंपनी के साथ मिलकर जॉइंटली उस चीज को बनाना। अब दोस्तों स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप से एक चीज तो ये फायदा होगा कि भारत के उस कंपनी को सभी तरीके के टेक्नोलॉजी मिलेगा और टेक्नोलॉजी के साथ साथ उसे कई तरीके के नॉलेज भी गेन करने का मौका मिलेगा। और दोस्तों स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप से वो जो कंपनी है वो नॉलेज गेन करके बाद में इस नॉलेज का इस्तेमाल करके अपने खुद के प्रोडक्ट को बना सकेगा, या फिर कहे तो अगर अमेरिका के द्वारा भविष्य में कभी भी प्रतिबंध लगा जाता है तो वो कंपनी कुछ मुशक्कतों के साथ उन प्रतिबंधों से हटके प्रोडक्टों के रिपेयर, ओवरहॉलिंग और मेंटेनेंस जैसे काम को तो एटलीस्ट अंजाम दे सकेगा। कुल मिला के दोस्तों अमेरिका के जो दोगलापन है इससे कोई भी अनजान नहीं है। और दोस्तों इस सब चीजों को जानते हुए भी अगर भारत की तरफ से आग बंद करके अमेरिका के साथ आगे बढ़ा जाता है तो ये भारत के लिए अब तक के सबसे बड़ा गलती होगा। और दोस्तों मेरा मानना यह है कि फिलहाल हथियारों के डेवलपमेंट को लेकर जिस तरीके से रेस हो रहा है और जिस तरीके से बड़े बड़े कंपनी भारत को ऑफर कर रहा है, तो इसमें अमेरिका को छोड़ के अगर भारत के सामने दूसरा ऑप्शन है तो उसके तहत आगे बढ़ना सबसे बेहतर होगा। पर फिर भी किसी अन्य देश के ऊपर भी भारत को आग बंद करके भरोसा नहीं करना चाहिए और साथ ही साथ अपने इन बैकअप प्लानों के तहत भी आगे बढ़ना चाहिए, ताकि अगर अमेरिका के कारणों की वजह से भी कोई कंपनी प्रतिबंधों के शिकार होता है तब भी भारत को कोई बड़ा असर ना पड़े। दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।